नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम leg press exercise के बारे में महत्वपूर्ण बातें बताने वाले हैं। Leg Press ऐसी एक्सरसाइज है जो स्क्वाट्स, ग्लूट्स और हैमस्ट्रिंग मसल्स को उत्तेजित करती है। मुख्य रूप से इसका लोड हैमस्ट्रिंग के साथ उन मसल्स पर भी आता है जो हिप्स और घुटने के मूवमेंट में सहायक होते हैं। हैमस्ट्रिंग मसल्स हिप बोन के पीछे ग्लूट्स मैक्सिमम से घुटने की कटोरी तक होता है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए जिम में एक मशीन होती है जिस पर लगे वेट को आपको अपने पंजों की सहायता से पैरों की ताकत लगाते हुए प्रेस करना होता है। इससे पैर मजबूत और टोन करने में भी काफी मदद मिलती है। ये मशीन तीन प्रकार की होती है, vertical leg press machine, horizontal leg press machine और angle leg press machine. Leg press exercise करने के फायदे, यदि आप अपनी लोअर बॉडी टोन करना चाहते हैं जिसमें आपकी रीढ़ की हड्डी पर अधिक लोड ना आए तो ये उसके लिए सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। Leg Press आपको अपनी पीठ पर अतिरिक्त दबाव डाले बिना मसल्स को टोन करने के साथ ही उनको मजबूत करती है। Leg press machine से सिर्फ अपने पैरों की स्थिति चेंज करके आप अलग-अलग लेग मसल्स को टोन कर सकते हैं। इससे काफी मात्रा में मसल्स ब्रेक और कैलोरी बर्न होती है जो कि आपको अपने गोल्स अचीव करने में मदद कर सकती है। इस वर्कआउट के बाद आपकी बॉडी करीब 24 घंटे तक कैलोरी बर्न करती रहती है। Leg press machine पर अधिक वेट उठाने से आपको ये फायदा होता है कि इसमें आप काफी हैवी वेट उठा सकते हैं। इसे करते समय अधिक बैलेंस बनाने या गिरने का डर नहीं होता। स्क्वाट करने में कोर मसल्स काफी मदद करता है और यदि आपको अपने कोर पर काम करने के लिए कुछ समय चाहिए तो leg press करने से कोर मसल्स पर ना के बराबर लोड आता है, यानी इसे करते समय आपके कोर रिलैक्स होते हैं। Leg Press के दौरान होने वाली गलतियां, देखा जाता है कि कई लोग इस मशीन में काफी अधिक वजन लगा लेते हैं जिससे एक्सरसाइज करने की टेक्निक बदल जाती है। हैवी वेट उठाने की अपेक्षा यदि वर्कआउट करने की पोजीशन ठीक होगी तो आपको उससे ज्यादा फायदा मिलेगा, इसीलिए हमेशा हैवी वेट की अपेक्षा सही पोजीशन पर ध्यान दें। इस एक्सरसाइज को करते समय कई लोग अपने हिप्स को सीट से ऊपर उठा लेते हैं जिससे आपकी रीढ़ की हड्डी पर काफी लोड आता है, इसीलिए ध्यान रखें आपकी हिप्स सीट पर ही रहे। Leg Press करते समय अपने घुटनों पर हाथ रखने से शरीर का बैलेंस बिगड़ जाता है और आपका बैक ऊपर उठ जाता है, इसलिए हमेशा ध्यान रखें घुटनों पर हाथ रखने की अपेक्षा साइड में लगे हैंडल को ही पकड़े। सांस लेने और छोड़ने का एक्सरसाइज के दौरान काफी महत्व होता है, इसीलिए प्रेस करते समय हमेशा अपनी सांस पर फोकस करें। कई बार लोग इस एक्सरसाइज के काफी अधिक रेप्स लगाते हैं जो कि गलत होता है, इससे जल्दी थकान हो जाती है और अधिक सेट नहीं कर पाते। इस वीडियो को देखकर आप जान गए होंगे कि इस एक्सरसाइज की मदद से शरीर को और अधिक टोन कैसे बनाया जा सकता है। लेकिन ध्यान रखें कि शुरुआत में ही हैवी एक्सरसाइज करने की कोशिश न करें, नहीं तो आपको चोट लग सकती है। एक्सरसाइज को करने से पहले वार्म अप करना न भूलें। यदि वर्कआउट के दौरान आपको मसल्स में खिंचाव या कोई चोट लगती है तो तुरंत अपने ट्रेनर को बताएं ताकि वो आपको उचित सलाह दे पाए। तो दोस्तों, इस तरह की और फिटनेस से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।